तो अभी हमारी फिलाल ना बकरी इदर में बैठी हुई है और इसके लिए ना हम लोग को फारम बना रहे हैं जो कि इदर रेडी हो रहा है देख रहें कितना तेजी में बना रहा है चोटे और यह मी सब लगरी आ चुका है हमारा इदर हम लोग का कबूतर घर भी बनने वाला ह और इदर अभी मिस्ट्री आ के लिए भी नाप कर लेकर चले गाएं बहुत हम लोग का जंगला भी लग जाएगा है तो अभी हम लोग का बिल्कुल काम चालू हो चुका है जो की दो दिन से बिल्कुल धीरे चल रहा था पूरा तेजी में पकट लिया है क्योंकि अभी आध मि लोग लेकर चले जाएंगे और इधर हम लोग बनाने वाला कभूतर का घर और अधर में बनाएंगे हम लोग रहेंगे और हम लोग का मुझे दिकत हो रहा है हम एक चीज कहां रखेंगे चाहें का बाद को चो किते हम कबूतर के नीचे हैं या ऊपपर में चाहना मुरूग्जी का बना देंगे इसके। वज difficulties भी हमरा मुंगई देखिए क추 च चुल हो गया यह है। और क्या हो गया थे बिलकुछबू स town सब school देखे हाथ के से मिला रहा है है इसको तोर दिया इससे उन्दर बांद के रखे हुए है तो दोड़ के आ आबने हैं करने लगा है बहुत अच्छा भी हो गया और देखें अभी पकरने दीखें सू रहा है क्या होगा मॉञकी मॉण्की मॉणकी और आभी हम लोग का टींव रेडि हो चुका है और इधर हमें सोच रहे हैं हम लोग जाल लगवा देंगे इसके मिज़े से कोई भी जकनी जानुवर या उए हमाइ doğru परिंदों पर हमारा कर सके हैं यहां की जानों हम लोग का इसे माव पर स्वेल ja एधर करना है भर तर बांदर कि इस हमारे रहा देखें लांधर निकल के गाइब है दिखने रहें गाइब कि इधर में है तो यह देखेंगे इधर में बैठे हुए लोग देखेंगे रहा है लोग अभी इन के लिए जब रेड़ी हो जाया ना तो यह सब बिल्कुल भी काला काला नहीं आएगा मुझे तो दिखाना पर रहा है क्योंकि अभी रेड़ी नहीं हुआ है ना तब अभी मेरी मुर्गी इधर में है तो आप देखे करकनात मुर्गा यही है बिल्कुल काला है बिल्कुल डरा हुआ है इसी को करकनात मुर्गा कहते हैं मुर्गें यह-ढर के रखेंगे और हमारी कितने प्यारे चुजें इधर में घूम रहे हैं करना है लोग क्या हो गया है क्यों इतना तेजी में चिलारा रहे हैं दर सा लग रहा है कि मेरे पीछे उसके में जर्णा बनारे हैं बोच जल्दी रेडी हो जाएगा और देखर में देखर पूरा बनाया नहीं पर उसमें न कोशिश कर रहा है इस वज़े सो बना नहीं पा रहा है बार बार घिर जा रहा है उसका घर नहीं पार रहा है बहुत जल्दी हमारा मेनी जू रेडी हो जाएगा तो सभी परिंदों को अर्फियों को उसी में लेकर चले जाएंगे अपना मेनी जू को रेडी करते हैं तो हमारा बखरी का घर है है देख रहे हैं पूरा रेडी हो गया इधर से झाली लेगा और इधर से झाली लग vrij गया अभी चोटे इसको नहीं बराबर कर रहे है मती को जो की जिस्से पूरा कच्रा थाथ दिख रहा था बिल्कुल कचर जैसा अभी देखे कितना सॉप सुत्रा हो रहा है दिन पर दिनना बिल्कुल ही अच्छा बनता जागा हमारा मेनी जो कि आपको देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा अभी तो फिलाल हमने अभी दिखाएं आपको कि जगा में रखें परिंदों का खिर्की देखने सिधा में आएगा तो इधर से एक जब खिरकी लग जागा ना बहुत ही सुंदर सा दिखने लगेगा अभी तो फिलाल हम लोगों को ना यह सब भी करना है नहीं तो जंगली जानवर जैसे बिल्ली हो गया श्यार हो गया इधर जैसे तर आता ह सब्सक्राइब करना फिर हम अपने परिंदों करेंगे तो फिलाल अभी बखरी आने लगा अच्छा सब बन चुका है देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है और हमारा मौंकी जो हमारा मौंकी है पिताजी पास देखे कैसे बैठा हुआ है तो यह देख रहे हैं इधर म हम चलता है देख रहे हैं वहां पर बखरी का बना है घर और हमारी जो करकनात मुर्गी आई थी आपने देखे कितना ब्लेक है बटे उसमें जो हमारा सफेद वाला मुर्ग है उसके भगा देरा उसके लिए अलग अलग घर बनाना होगा नहीं तो कुछ दिन बादना एक और वहली है अचे हाँस हमारी मचलिया रहेंगे अधर में देगे बिलाइंगे दो सो मौन कीवा जूला से बनाएंगे अपने पीछा वीडियो आगर आप लोग देखें तो उसमें देखे हुगा हमारा मॉंकी केस घूमता रहता है उसी टाइब करना इधर में हम बनाएंगे इसके लिए जूला और यह फिलाल देखने रहना रहना जरूरी है तो जीवन सुष्ट स्रेथ रहे तो इसलिए हम लोग ना इसको रख रख है परिंदों को लिए अच्छा रहेगा तो अभी फिलाल हमारी बखरी है उसको लेकर गए हैं बाहर बाहर अभी में है और यह सब रेडी करके हम फिल लेकर आएंगे इसके अंदर में जो मारे बखरी का हाउस है ना रेडी हो चुका अभी हम लोग इसमें बखरी ले जाके डालत लग रहा है तो निगल यह भाई दर गेट लगाओ अ उल्टा लगा रहे हो अंदर जाओ अंदर से लगाओ अधर यह वाला हिस्सा एसे रहेगा है अई से रहे गई चलो अब अभी अब अंदर जा ओ देखो हमारी पकड़ी का हाउस के इसा लग रहा है कितना प्यारा सा और डाल देंगे कितना लग रहा है ना चोटे कितना आप लोग जरूर कोमेंट कीजिए कैसा हमने बनाया है इसका हाउस मुझे तो बहुत प्यारा लग रहा है कि अपयार से कोने में चली गई यह थी आज के हमारी वीडियो उमीद करते हैं आप सभी को अच्छी लगी होगी अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साब जोता के लिए दोस्तों